Hello friends, welcome to my channel StudywithShruti. तो इस वीडियो में हम पढ़ेंगे हॉस्पिटल्स के बारे में। तो जो हॉस्पिटल है वो एक लेटिन वर्ड से आया है, हॉस्पिटल से, जो कि एक फ्रेंच वर्ड से जो है डिराइव हुआ था, जो था होस्पेस। होस्पेस का मतलब होता है कि होस्ट या फिर गेस्ट। हॉस्पिटल जो है वो एक ऐसा इंस्टीट्यूशन होता है जहाँ पे केयर प्रोवाइड की जाती है एक स्पेशलाइज्ड स्टाफ के थ्रू और कुछ इक्विपमेंट्स के थ्रू। उसके बाद जो हॉस्पिटल इंस्टीट्यूशंस होते हैं ये लाइसेंस्ड इंस्टीट्यूशन होते हैं और इनका प्राइमरी फंक्शन जो होता है वो होता है कि डायग्नोस्टिक करना, मतलब किसी भी बीमारी का जो है उसको डायग्नोज करना, थेरेपेटिक सर्विसेज प्रोवाइड करना और मेडिकल और सर्जिकल कंडीशन जो है उनके हिसाब से जो भी फिजिशियन होते हैं, नर्स जो होते हैं, वो जो केयर प्रोवाइड करते हैं वो सब। अब इसके बाद आ जाती है क्लासिफिकेशन। हॉस्पिटल की क्लासिफिकेशन तो सबसे पहले आती है बेस्ड ऑन ऑब्जेक्टिव। ऑब्जेक्टिव में आता है जनरल हॉस्पिटल। जनरल हॉस्पिटल वो हॉस्पिटल होते हैं जहाँ पे जो है अ लोट ऑफ वैरायटी होती है, वाइड रेंज होती है, जहाँ पे मतलब हर टाइप की जो है केयर जो है प्रोवाइड की जाती है। यहाँ पे क्या होता है, यहाँ पे सारी डिजीज़ कंडीशन की जो है होता है, जैसे कि कोई भी सेक्सेस हो, दोनों सेक्सेस के लिए यहाँ पे होता है। Age, medical, surgical, paediatrics, obstetrics, eye, ear care, मतलब जो भी है हर चीज़ का जो है यहाँ पे इलाज होता है। Super specialist, specialist medical care जो है यहाँ पे हॉस्पिटल, जनरल हॉस्पिटल में प्रोवाइड की जाती है। उसके बाद बारी आती है स्पेशल हॉस्पिटल। स्पेशल हॉस्पिटल क्या होता है, इनके पास जो है लिमिटेड सर्विस होती है, पर्टिकुलर कंडीशन के हिसाब से ही ये जो है यहाँ पे आपको, अम, जो है ट्रीटमेंट मिलता है। जैसे कि ऑर्थोपेडिक्स जो हॉस्पिटल हो गए, मैटरनिटी, पेडियाट्रिक्स, जेरियाट्रिक, ऑन्कोलॉजी, मतलब जैसे कि आपने देखा होगा कि कुछ हॉस्पिटल जो है वो स्पेशल हॉस्पिटल होते हैं, बस एक ही चीज़ का जो है हॉस्पिटल होता है, तो ये वो हॉस्पिटल होते हैं। अब उसके बाद बारी आती है टीचिंग कम रिसर्च हॉस्पिटल। ये वो होते हैं जहाँ पे जो है मेडिकल से रिलेटेड जो है स्टडी, जहाँ एजुकेशन जहाँ प्रोवाइड होती है। मतलब हॉस्पिटल तो होता ही है, लेकिन हॉस्पिटल के साथ यहाँ पे टीचिंग और जो रिसर्च होती है आगे, जो हम रिसर्च करते हैं मेडिकल के लिए, वो सारी जो है यहाँ इस हॉस्पिटल में होती है। उसके बाद बारी आती है based on administration, ownership, control और फाइनेंशियल इनकम की। तो इसमें सबसे पहले आता है गवर्नमेंट और पब्लिक हॉस्पिटल। ये जो हॉस्पिटल है ये गवर्नमेंट जो है इनको रन करती हैं। यहाँ पे ऑलमोस्ट जो है फ्री केयर जो है वो प्रोवाइड की जाती है या फिर बहुत जो है लेस चार्जेस जो है यहाँ पे लिए जाते हैं। ये जो है ओन्ड किया जाता है, मतलब ये जो, जो रन किया जाता है वो मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ या फिर कोई और जो यूनिवर्सिटी या फिर कुछ और जो गवर्नमेंट के जो ऑफिस, मतलब गवर्नमेंट के थ्रू ही जो है ये चलते हैं। उसके बाद आता है एडमिनिस्ट्रेशन के बेस पे दूसरा आता है प्राइवेट हॉस्पिटल। प्राइवेट हॉस्पिटल वो हॉस्पिटल होते हैं जो किसी भी एक डॉक्टर या अपना हॉस्पिटल खोल लेता है या कोई भी सिटीजन, कोई भी इंडिविजुअल जो अपना खुद का हॉस्पिटल खोल लेता है प्रॉफिट मार्किंग के लिए, अपने प्रॉफिट के लिए, अपने पर्पज़ के लिए, वो होते हैं प्राइवेट हॉस्पिटल। उसके बाद बारी आती है सेमी गवर्नमेंट हॉस्पिटल। ये वो हॉस्पिटल होते हैं जो गवर्नमेंट और प्राइवेट एंटाइटी के साथ होते हैं। मतलब यहाँ पे क्या होता है कि किसी ना किसी कंपनी का कोई ना कोई कॉरपोरेट होता है। ये हॉस्पिटल जो है गवर्नमेंट और प्राइवेट दोनों जो है रन करते हैं। उसके बाद आती है वॉलेंट्री एजेंसी हॉस्पिटल। ये नॉन प्रॉफिट हॉस्पिटल होते हैं। ये क्या होते हैं, या तो ये हॉस्पिटल किसी चर्च से एफिलेटेड होते हैं या फिर कोई स्पेशल इंटरेस्ट ग्रुप जो होता है वो होता है। यहाँ ये मोस्टली क्रोनिक डिजीज़ के लिए होते हैं, जैसे कि कैंसर हो गया या कोई और। इन हॉस्पिटल का एम क्या होता है कि बस क्या करना है, प्रॉफिट करना है, वेलफेयर के लिए होता है, प्रॉफिट मेकिंग के लिए होता है कम्युनिटी के। उसके बाद आता है based on length stay, short term और शॉर्ट स्टे हॉस्पिटल। ये वो हॉस्पिटल होते हैं जहाँ पे 90 परसेंट जो है लोग जो है एडमिट होते हैं, लेकिन वो लेस देन थर्टी डेज़ के लिए ही होते हैं। मतलब थर्टी डेज़ से लेस देन वहाँ पे बस एक बंदा जो है वो एडमिट रह सकता है। और अगर लॉन्ग टर्म की बात करें, लॉन्ग स्टे हॉस्पिटल, तो यहाँ पे उससे ज़्यादा भी जो है एक जो पर्सन है वो एडमिट रह सकता है। इसमें एग्जाम्पल आता है मेंटल हॉस्पिटल का। उसके बाद बारी आती है based on medical staff, closed staff hospital. ये वो हॉस्पिटल होते हैं जब एक फिजिशियन जो है वो कहीं वो रिस्पॉन्सिबल होता है फॉर जितनी भी मेडिकल एक्टिविटीज़ होती हैं हॉस्पिटल में, और जो भी डायग्नोस होता है, जो भी ट्रीटमेंट जो होता है पेशेंट का, और जो भी पेइंग होती है, जो भी इमरजेंसी में केसेस आते हैं सबके लिए। ओपन स्टाफ हॉस्पिटल में क्या होता है कि यहाँ पे जो है फिजिशियन के साथ साथ दूसरे जो हॉस्पिटल के वर्कर्स होते हैं वो कम्युनिटी में जाते हैं, लोगों की प्रॉब्लम ढूंढते हैं और उनको जो है ट्रीटमेंट प्रोवाइड कराते हैं, तो वो होता है open staff hospital. Close staff hospital में क्या होता है कि वो बस एक क्लिनिकल तक, अपना जो क्लिनिक है वहाँ तक ही वो रहता है कि अगर आपके पास कोई आएगा तो आप उसका ट्रीटमेंट कर दोगे। लेकिन ओपन स्टाफ में क्या होता है कि फिजिशियन या फिर नर्सेज जो हैं वो कम्युनिटी में जाती हैं, लोगों को देखती हैं कि वो किस प्रॉब्लम से सफ़र कर रहे हैं और उनकी हेल्प करती हैं। उसके बाद आता है based on W H O classification, World Health Organization classification. तो ये होते हैं तीन टाइप के, रीजनल, इंटरमीडिएट और रूरल। रीजनल क्या होते हैं, ये कॉम्प्लेक्स रेंज के हॉस्पिटल होते हैं जहाँ पे हाईली स्पेशलाइज्ड जो है सर्विसेज वो प्रोवाइड की जाती हैं, और ये जो है लार्जर एरिया में होता है और ये एक लोकल हॉस्पिटल जो है होता है, जैसे कि गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज और हॉस्पिटल दोनों हो गए, ये इसका एग्जाम्पल है। उसके बाद आता है इंटरमीडिएट और डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल। ये वो हॉस्पिटल होते हैं जो हर एक डिस्ट्रिक्ट में जो है प्रेजेंट होते हैं। ये भी जो है हेल्थ केयर फैसिलिटी प्रोवाइड करते हैं लोकेलिटी के हिसाब से, और ये भी बहुत सारी सर्विसेज प्रोवाइड करते हैं जैसे कि मेडिसिन, सर्जरी, गायनी एक्सेट्रा। उसके बाद आता है रूरल हॉस्पिटल। रूरल हॉस्पिटल क्या होता है कि ये रिमोट हॉस्पिटल होते हैं, मतलब बहुत छोटे होते हैं, इनमें नंबर ऑफ बेड और जो लिमिट सर्विस है उनकी कैपेसिटी भी जो एक लिमिट तक ही होती है, और यहाँ पे ट्वेंटी टू हंड्रेड बेड्स ही जो है प्रेजेंट होते हैं एक हॉस्पिटल में।